अगर तुमची दुकान दर वात्वाज जासते हैं तर माजगडी आपवर के लिए कि बबाबा मला दोन कोटी रुवे पाई जे लिए नमस्कार आदाब आज भ्योंडी शेहर में खलबली मची हुए भ्योंडी शेहर के एक कांग्रेसी नेता और नगर से वक्त सिद्धेशवर कामूर्ती को 50 लाख रुपया एक दुकान मालिक से लेते हुए आज से एक दिन पहले शाम के समय में एंटी करप्शन बेवरों ने उ में लेकर चले गए सिद्धेशवर कामूर्ती ने भारतेयंता पार्टी से कांग्रेस पार्टी तक सफर किया है कांग्रेस पार्टी में नगर सेवक के पत पर रहते हुए पद्धमानँगर के एक दुकानदार जिनकी दुकान महानगरपली का रोड वाइंडिंग में तूटी थी उस पर जब उन्होंने बांध काम किया था तो बांध काम के चक्कर में सिद्योशर कामूर्ती ने इन्हें धमकाया और दो करोड रुपे की मांग की बहराल एक पूरो नगर सिवक के सहयोग से मामला हल हुआ और प ठाने एंटी करप्शन बेवरों ने 50 लाख रुपे लेते हुए सिद्योशर कामूर्ती को गिरिफतार कर लिया एंटी करप्शन ने इनको दूसरी बार गिरिफतार किया इसके पहले भी इनके उपर ये मामला है आईए देखते हैं बैपारी ने क्या कहा मैं खान फक्र आलम आईए दुकान जे उती ना पदमानगर बाजे मारकेड मदे रोडवाडी में तूटले होती है ती तूटले अंदर आमाल पर्मिशन दिल्दी महन से बालटे ने के बाननों जामां आई बानले अंदर हाँ कामूर्ती साहब है यतना याना माहित पढला कि या अनलिगे ले आई अगर तुमची दुकान जरु वात्सवाज जासते हैं तर माजगी आफ़र के लिए बाबा मला दोन लाक दोन कोटी रोवे पाई जे दोन कोटी नसल दे तुझा फारमाउस दे आनि पन्नास लाक हुवे क्यास दिमान साहब है इमलन माला का जमना नहीं ते आमचे मैं म सबरे दिखाई जाती हैं वो सही है और ये लोगों तक पहुचनी चाहिए तो आप लोग जरूर देखिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारा यूटुब चैनल भी देखिए थांक्यू